दज्जाल के प्रमोशन के साथ की गई commonwealth games 2022 की ओपनिंग सेरेमनी। जी हाँ, सैटेनिक रिचुअल्स को पूरा करा गया है। अफसोस की बात तो ये है कि एक ही दुनिया में जहाँ हम रहते हैं वहीं पे एक तरफ इस्लाम को प्रमोट किया जा रहा है कतर की हुकूमत के द्वारा, और एक तरफ commonwealth games में दज्जाल के नक्शे कदम पर चला जा रहा है। ये एक बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बात है और मुझे पर्सनली बिल्कुल अच्छा नहीं लगा ये सुन करके। मैंने एग्जैक्टली वीडियो क्लिप्स नहीं देखे हैं, वो मैं आपके साथ देखूंगी। पर illuminati जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको हम सब जानते ही हैं कि किस तरीके से वो वर्क कर रही है और यूथ के दिमाग पे बहुत ही गलत इफेक्ट डालने की कोशिश की जा रही है। चीज़ों को बहुत ज़्यादा हाइपर सेक्सुअलाइज किया जा रहा है। हर समय बंदा L G B T Q community की बात कर रहा है, कभी बहुत ही गलत बातें कर रहा है जो मैं नहीं समझती उचित इस प्लेटफॉर्म पे बोलना। और मैं ये नहीं कह रही कि मैं तो बिल्कुल इन्फ्लुएंस हुई नहीं इन चीज़ों से कभी, या मैं बहुत ही महफूज हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। I was also influenced a lot, इतना ज़्यादा कि मैं भी इन्फ्लुएंस कर रही थी लोगों को गलत डायरेक्शन में। I was making double meaning content on Instagram, content flip भी किया, अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला, पर एक जो पास्ट फाउंडेशन थी ना, वो जो नींव जो थी उस Instagram अकाउंट की, that was very deadly. तो मैं नहीं चाहती थी कि मैं उसे कंटिन्यू करूं, so I left it. It was painful to leave my one lakh sixty thousand followers and I hope you understand why I did that. I stopped it क्योंकि नहीं करना है चीज़ों को सेक्सुअलाइज। हम जानवर नहीं हैं, we are human beings. और लस्ट में ही सब कुछ नहीं रखा मेरे दोस्तों, बहुत कुछ इस जीवन में है एक्सप्लोर करने के लिए। सिर्फ और सिर्फ फिज़िकल रिलेशन सब कुछ नहीं है। हम तो इस बात को अच्छे से जानते हैं, पर इन ऑर्गेनाइजेशंस को रन करने वाले लोग बहुत ज़्यादा शैतानी हो चुके हैं, तभी तो इस सैटेनिक रिचुअल्स को पूरा किया जा रहा है। बहुत खौफनाक हो सकता है ये वीडियो फॉर सम व्यूअर्स, तो if you are soft hearted आप बीच में वीडियो छोड़ के जा सकते हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है haseeb shafqat और आप देख रहे हैं hasi tv।
वालेकुम सलाम। hasi TV, yes
2022 के commonwealth games के अंदर कैसे दुनिया के सामने बाल नामी शैतानी मुजस्मे की पूजा करवाई गई, जानकर आप भी दंग रह जाएंगे।
भाई
ये एक ऐसा इंकशाफ है जो कि आपकी आंखें खोलने के लिए काफ़ी है कि शैतान का आखिरी मोहरा दज्जाल इस वक्त दुनिया में मौजूद है, मगर इस वक्त भी इसे दुनिया की नज़रों से छुपा कर रखा गया है। लेकिन ये बहुत जल्द अपना ये नकाब उतार कर दुनिया के सामने आने वाला है।
यार
और ये वही बाल नामी मुजस्मा है जिसे आज से तकरीबन तीन हज़ार साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने अपना खुदा मानकर इसे पूजना और इसे सजदा करना शुरू कर दिया था, जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए गए और इन पर तौरात नाजिल हुई। ये सिर्फ चालीस दिन का टाइम था, लेकिन जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस लौटे तो इनकी कौम सोने का बछड़ा बनाकर और इसे खुदा कहकर इसकी पूजा कर रही थी।
क्योंकि इस दौरान शैतान ने सामरी जादूगर की शक्ल में आकर इन लोगों को बहकाया कि अपनी शक्ल का मुजस्मा बनवा कर इन लोगों को अपनी इबादत पर लगवा दिया। हालांकि इनके दरमियान अल्लाह के दो बरगज़ीदा पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम और इनके भाई हारून अलैहिस्सलाम अभी मौजूद थे। और आज हज़ारों साल के बाद जब आखिरी ज़माना चल रहा है तो 2022 की commonwealth games के अंदर बराह रास्त इंसानों को इसी बीस्ट, बाल या शैतान के मुजस्मे के सामने एक बार फिर से सजदा करवाया जा रहा है।
साहब,
और ये कोई एक दो लोग नहीं बल्कि बहत्तर मुल्कों के लोग हैं, लेकिन लोग इसे अपनी आंखों के सामने देख कर भी गफलत की नींद सो रहे हैं।
एक्चुअली I got scared.
जो लोग commonwealth games के बारे में नहीं जानते इनको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराता चलूँ कि ये ओलंपिक के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्पोर्ट्स इवेंट है जिसे ब्रिटिश एम्पायर गेम्स भी कहते हैं।
भाई क्यों कर रहे हैं? Very bad.
और ऐसा इसलिए कि ये 1930 के अंदर पहली बार शुरू हुई, जिसके अंदर तकरीबन सभी ऐसे मुल्क शामिल होते हैं जो कि किसी ज़माने के अंदर ब्रिटिश एम्पायर के कब्ज़े में थे या इसकी कॉलोनी रह चुके हैं, लेकिन अब आज़ाद या ख़ुद मुख्तार हैं। ये गेम्स हर चार साल के बाद मुनक्किद की जाती हैं और इस बार इसके अंदर 72 कंट्रीज़ ने हिस्सा लिया। और इसकी ओपनिंग सेरेमनी को पूरा सैटेनिक रिचुअल यानी शैतान की पूजा करते हुए और न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की शुरुआत दिखाकर इसे शुरू और ख़त्म किया गया। ये सब कुछ क्योंकि सिंबलिज्म की सूरत में था, लिहाजा इसे समझना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है कि हम कितना क्रिटिकल टाइम में जी रहे हैं।
भाई
मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल को शुरू से ही शैतान ने गुमराह करके अपने इस मुजस्मे की इबादत करने की तरफ माइल किए रखा, जिसकी वजह से ये बार बार इस शिरक के अंदर पड़कर अल्लाह को छोड़ देते और इस शैतान के मुजस्मे की इबादत पर लग जाते।
we need to understand it.
मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर गए तो इस वक्त शैतान ने अपनी इसी शक्ल बाल का मुजस्मा इनसे सोने का बनवा कर अपनी इबादत करवाई।
Very serious.
अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सूरा अस-सफ़ात के अंदर इसी बाल मुजस्मे का जिक्र करते हुए इस बदबख्त कौम से शिकवा किया कि तुम सबसे बेहतर पैदा करने वाले अपने रब को छोड़कर इस बाल बुत को पूजते हो। और बिल्कुल यही वजह थी कि इस बाल की मोहब्बत बनी इसराइल के दिल से ख़त्म करने के लिए जब इस कौम के अंदर एक कत्ल हुआ तो कसास के बदले अल्लाह ने हुक्म दिया कि एक पीली बछिया को मंगवा कर इसकी कुर्बानी करो और इसकी दुम को इस लाश पर मारो तो वो ज़िंदा होकर अपने कातिल का नाम बताएगा। इस बछड़े की कुर्बानी सिर्फ इसलिए की गई ताकि बनी इसराइल कौम के दिल से इसकी मोहब्बत ख़त्म हो सके। लेकिन हज़ारों साल गुजरने के बावजूद ये बनी इसराइल की मोहब्बत आज भी कायम है, क्योंकि इस कौम का शैतान से कभी ताल्लुक टूटा ही नहीं, चाहे जितने मर्जी पैगंबर इस कौम के अंदर भेजे गए हों।
अच्छा।
लेकिन ये लोग इस पैगंबर और रसूल के गुजरने के बाद एक बार फिर से जादू, सूद और साजिशों में पढ़कर अल्लाह का दीन या तो बदल देते या इससे फिर जाते। बाइबल में इस बाल को मार्क ऑफ द बीस्ट भी कहा जाता है, जो कि अपने हर एक गुलाम को जो कि शैतान को अपना खुदा मानता है और इसकी इबादत करता है, इस पर अपनी छाप यानी निशानी लगा देगा, जिसे मार्क ऑफ द बीस्ट भी कहते हैं। दूसरी मर्तबा हैकल सुलेमानी की तबाही के बाद बनी इसराइल दुनिया के अंदर भटक कर लावारिस हो गए और ज़्यादातर इंग्लैंड, आयरलैंड, जर्मनी और अमेरिका चले गए। और इस वक्त भी यहूदी फ्री मेसन्स का सबसे बड़ा घर यही बरतानिया मुल्क है, जहां पर इनकी सबसे बड़ी इलीट क्लास इस वक्त भी कबाला जादू से शैतान के साथ राब्ते में रहती है।
ओके।
और इस बार इसी जगह से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और दुनिया की एक नई शुरुआत का ऐलान इस कॉमनवेल्थ गेम के जरिए कर दिया गया है।
बाइबल में लूसीफर यानी शैतान को एक फरिश्ता बताया गया है, हालांकि वो जिन्नों में से था, जिसे बाइबल के मुताबिक अल्लाह की नाफरमानी करने के बाद ज़मीन पर एक टूटे हुए तारे की तरह फेंक दिया गया और यही लाइट बोल्ट या रोशनी शैतानियत को सिंबल के तौर पर दिखाने के लिए इस्तेमाल होती है।
भाई ये सब क्या हो रहा है?
और बिल्कुल यही वजह है कि आप कोलंबिया फिल्म्स के स्टैचू के हाथ के अंदर, स्टैचू ऑफ लिबर्टी के हाथ में और ओलंपिक की टॉर्च के अंदर इसी फॉलिंग स्टार या रोशनी के सिंबल को देख सकते हैं। 2022 की कॉमनवेल्थ गेम की ओपनिंग सेरेमनी के अंदर हम देखते हैं कि कुछ सितारे सफ़ेद रोशनी की तरह ज़मीन पर किसी एस्ट्रॉयड की तरह आकर दुनिया के हर एक कोने के अंदर आकर गिरते हैं, जो कि लूसीफर यानी शैतान की ताकत को दिखा रहे हैं। और ये ताकत दुनिया के हर एक कोने के अंदर पहुंच रही है, जिसे एक लड़की उठाकर इसे दुआ करने लगती है।
ओ भाई साहब,
दुनिया के बहत्तर यानी 72 मुल्कों के लोग इसे उठाकर अपने घर के अंदर रख लेते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये घर उड़कर हर एक बॉर्डर को पार करके इस कॉमनवेल्थ गेम के मैदान में बर्मिंघम इंग्लैंड में पहुंच जाते हैं। जिसके बाद हम एक बहुत बड़े बाल यानी बीस्ट को देखते हैं, जिसे जंजीरों के अंदर जकड़ कर चुड़ैलें जो कि इसकी गुलाम हैं, इसे खींचकर मैदान में ला रही हैं, जो कि कबाला जादू की तरफ इशारा कर रहा है, जिसके अंदर शैतान अपने मशवरों से अपने इन गुलामों को या अपने मानने वालों को दुनिया को कंट्रोल करने के मशवरे देता है। हालांकि असल में ये लोग इस शैतान के गुलाम होते हैं और इस कबाला जादू के अंदर शैतान डायरेक्ट अपने इन पुजारियों से कलाम करता है।
Look at them.
ये बीस्ट या बाल इंतहाई गुस्से में है, इसकी आंखें लाल हैं, जिस्म में आग है जो कि ईवल को दिखा रहा है और वो अपने रास्ते में आने वाली हर एक चीज़ को तबाह करना चाहता है, मगर इसकी आंखों पर एक पर्दा या मास्क मौजूद है। और वही लड़की जिसे पहली बार ये रोशनी मिली थी, इस बाल के सामने आकर अपनी शैतानी छाप यानी मार्क ऑफ द बीस्ट को दिखाती है, तो इस बीस्ट की आंखें दोबारा से नॉर्मल हो जाती हैं और इसका गुस्सा ठंडा हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि दुनिया के 72 कंट्रीज़ के लोग इसे खुश करने के लिए इसके सामने डांस करते हैं, इसे एंटरटेन करते हैं और फिर इसके सामने बैठकर इसकी इबादत और इसे सजदा करते हैं, और वो भी एक पेंटाग्राम बनाकर जो कि शैतानी रिचुअल्स या काले जादू के अंदर इस्तेमाल होता है।
अच्छा। भाई साहब।
और इस शैतानी रिचुअल की पहली लाइन के अंदर कबाला के जादूगर्स और इनके पीछे मार्क ऑफ द बीस्ट थामे दुनिया के 72 कंट्रीज को रिप्रेजेंट करने वाले लोग इसकी इबादत करते हैं। लेकिन ये बाल यहाँ पर सिर्फ इसी मकसद के लिए नहीं आया, बल्कि इसका असल मकसद यानी दुनिया पर कंट्रोल करना अभी बाकी है। लिहाजा अब की बार दो लोग इसके चेहरे से मास्क को उतार कर इसका असल चेहरा दुनिया को दिखाते हैं।
हम्म।
इस इबारत के दौरान दुनिया के 72 कंट्रीज़ के झंडों के ऊपर खड़ा होकर यह बाल अपनी रोशनी को एक टावर की तरफ करके बताता है कि दुनिया के 72 मुल्कों पर अब ना सिर्फ इसका कंट्रोल है, बल्कि इसके न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की शुरुआत भी हो चुकी है। क्योंकि जिस टावर की तरफ ये रोशनी करते हुए दिखाई गई है वो और कोई नहीं बल्कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर मौजूद नमरूद बादशाह की वो इमारत थी जो कि इसने खुदाई का दावा करने के बाद ये कहकर बनवाई कि मैं इसे इतना ऊंचा बनाऊंगा कि आसमानों पर जाकर इब्राहीम के खुदा से जंग कर सकूं।
बाइबल में इसे टावर ऑफ बाइबल भी कहा जाता है और इस इवेंट के अंदर ये दिखाया गया है कि इस टावर को दोबारा से तामीर किया जा रहा है जिसे खुदा ने आग के ज़रिए जलाकर ख़त्म कर दिया था, जिसे आप टावर पर लगी हुई आग को देखकर समझ सकते हैं।
God again.
मगर अब इसे दोबारा से खुदा से जंग करने के लिए तामीर किया जा चुका है, क्योंकि क्या आप यकीन करेंगे कि बाइबल के मुताबिक इस टावर के अंदर बहत्तर कौमें आबाद थी जिसका ऊपर का सिरा मिसिंग है, और ये ऊपर का मिसिंग हिस्सा वही है जिसे खुदा ने आसमानी आग के ज़रिए तबाह कर दिया था।
Oh. क्या?
और आज इसी मिसिंग हिस्से को आप illuminati और फ्री मेसनरी जैसी शैतानी तंजीमों के अलामती निशानों यानी पैरामिड के अंदर भी मिसिंग देख सकते हैं, जिनके टॉप पर एक नया पैरामिड यानी नई हुकूमत या न्यू वर्ल्ड ऑर्डर हुकूमत लाने का इशारा बार बार दिखाया जाता है।
No.
और इसी बाइबल टावर की टॉप पर यह बुल रोशनी डालकर इस नई शैतानी हुकूमत का ऐलान करता है कि इसकी शुरुआत हो चुकी है और आज सिर्फ दुनिया पर शैतान और इसके झूठे मसीहा यानी दज्जाल की हुकूमत होगी। एक ऐसी नई हुकूमत जिसके लोग एक ही आलमी हुकूमत से कंट्रोल होंगे और वो इसी बाल यानी शैतान की हुकूमत है। क्या ये सब सिमिलैरिटीज सिर्फ इत्तफाक हो सकती हैं? बिल्कुल भी नहीं, बल्कि ये लोग खुलकर पूरी दुनिया के सामने इस नई शैतानी हुकूमत का ऐलान कर रहे हैं, शैतान की इबारत दुनिया के सामने कर रहे हैं।
No way, no way. Possible.
मगर इस वक्त भी बहुत सारे लोग ऐसे मौजूद हैं जो कि सबको देखकर भी कहेंगे कि ये तो सिर्फ एक सरमनी है जिसे आर्टिस्टिक तौर पर होप और लाइट से जोड़कर दिखाया गया है।
No way. नहीं, नहीं, नहीं.
और ये लोग आंखें होकर भी अंधे हैं क्योंकि ये रोशनी या उम्मीद की किरण नहीं बल्कि शैतानियत की किरण है।
इम्पॉसिबल है भाई साहब।
और ऐसे ही तो शैतान और इसके मसीहा दज्जाल को धोखेबाज नहीं कहा जाता, जो कि लोगों की नज़रों और सोच को धोखा देकर कंट्रोल करके इन्हें गुमराह करेगा कि यहाँ तक कि जहन्नुम में पहुँचा दे। अपने आसपास ज़रा नज़र दौड़ा कर देखें कि क्या पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त माशी बदहाली, जंग, भूख और तबाही क्या नहीं है? क्या इसी फितने के दौर के अंदर दज्जाल के ज़हूर का जिक्र नहीं किया गया था कि जब लोग मजबूर होकर या गुमराह होकर इसका साथ देंगे? इस वक्त इसकी आमद की तमाम निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं और इसकी शैतानी हुकूमत का भी ऐलान हो चुका है। और अगर हमने अभी भी अपनी आंखें ना खोली तो शायद ये गुमराही की मौत और जहन्नुम में जाकर खुलेंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें ऐसे गाफिल लोगों में शामिल ना फरमाए, आमीन।
भाई साहब।
मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
आमीन। कुल।
अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और अब मैं मिलूंगा आपसे एक ऐसी ही नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Thanks for watching this video.
Devil horns.
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़। Oh God, thank you so much first of all ऐसा वीडियो लोगों के लिए, सब पूरी यू नो जनहित में जानकारी फैलाने के लिए, बनाने के लिए। Oh my God, what to say after this. सारी चीज़ें एकदम मैं खुद ना डॉट्स को कनेक्ट कर पा रही हूँ, लिंक कर पा रही हूँ। पता नहीं अभी भी लोगों को क्यों समझ में नहीं आ रहा है। देखो, लॉजिकली सोचने की बात है कि आप कॉमनवेल्थ गेम की ओपनिंग सेरेमनी कर रहे हैं, उसमें आप इतना अग्रेसिव बुल को दिखा ही क्यों रहे हो? कोई बहुत बड़ा मकसद है, लोगों के ऊपर रूल करना है, तभी ये सब चीज़ें हो रही है। तो अभी हमारे पास वक्त है कि हम संभल जाएं और अच्छी चीज़ें अपनी ज़िंदगी में करें। इवन दो मॉनेटरी सिस्टम ऐसा डेवलप कर दिया गया है कि you know आप बहुत मुश्किल है इस चीज़ से एस्केप करना। पर फिर भी मैं यही कहूँगी कि हमारे हाथ में है। जैसे कि अगर मैं, मेरा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था बॉलीवुड एक्ट्रेस बनने में, सच्चाई बता रही हूँ, तो मैं सोचती थी कि यार मैं मुंबई जाऊंगी, मैं ऐसे से you know industry के अंदर पार्टिसिपेट करूंगी, पर जब मैंने देखा वहाँ का माहौल बहुत ख़राब है, बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना, तो I backed off. I was like no way, मैं ऐसे इस डार्क वर्ल्ड का पार्ट बिल्कुल नहीं हो सकती। Bollywood is a big dark world. ये कहना इस प्लेटफॉर्म पे बहुत बड़ी बात होती है, you know it is certainly risky also for me to say all this, पर ये सच्चाई है। I genuinely believe it and I have worked as an influencer, तो I know कि यार कितना दिमाग घुमा देते हैं ये लोग आपका। बहुत सारी एक्ट्रेसेस ऐसी हैं जिन्होंने बॉलीवुड में काफ़ी लंबे अरसे तक काम करके उसे पूरी तरीके से अपनी जवानी में ही छोड़ दिया है कि नहीं यार ये हमारे लायक नहीं है, काम नहीं कर सकते हम। मीडिया है ना स्पेशली, वो बहुत ज़्यादा न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के हिसाब से ही काम कर रहा है। दैट इज़ वाई हमारी सारी जो न्यूज़ होती है मोस्टली सब करप्टेड होती है यार, सब ऐसे नफ़रतें फैलाने का काम करती हैं और अजीब अजीब वल्गैरिटी बहुत ज़्यादा है। तो भाई ज़माना बहुत संभल कर चलने का है। इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर कोई डिसअग्री करता है ना कि illuminati कोई ऑर्गेनाइजेशन है ही नहीं या ये सैटेनिक रिचुअल्स कहीं पूरे किए जा ही नहीं रहे, तो I don't know what will satisfy that person. पर मेरे को अच्छे से पता है कि यार the things that are happening in this whole community right now, इस दुनिया कायनात के अंदर जो कुछ हो रहा है वो काफ़ी कुछ ठीक नहीं है और हमें हमारे हिसाब से ना सही डायरेक्शन में चलना होगा, ना कि उस डायरेक्शन में जहाँ मीडिया आपको इन्फ्लुएंस कर दे चलने के लिए। So that is it for today. Shaba खैर, शुभ रात्रि, बच के रहिए, सेफ रहिए, safety is the most important. इन सब लोगों से भी सेफ रहिए। टेक केयर अगेन, अपना और अपने पूरे परिवार का ख्याल रखिए, खुश रहिए, stay blessed, stay happy और precious, and you will always remain precious. Just stay smiling. अल्लाह हाफिज़।